अध्याय चार। एकता में बल। जंगल में नदी के किनारे बहुत ऊँचे पहाड़ की तलहटी में चिंपाजी, खरगोश, तोता और हाथी रहा करते थे। वे एक दूसरे के बहुत अच्छे मित्र थे। एक दिन सुबह तोता एक पेड़ पर बैठ गया और रोज की तरह फल कुतरने लगा और अपने मित्रों का इंतज़ार करने लगा। तभी अचानक पेड़ के नीचे बहती नदी पर बना पुल लकड़ी के सड़ जाने से टूट गया। तोता उड़कर खरगोश के पास नीचे आया। खरगोश उछलता कूदता वहाँ पहुँचा और वह चिंतित होकर बोला, ओह, पुल टूट गया, अब हम क्या करें? हम उस पार कैसे जाएँगे? चिंपाजी आया, उसे भी कोई समाधान नहीं सूझ रहा था। वह भी उदास था। चिंता मत करो। तभी हाथी ने अपनी सूंड हिलाते हुए कहा, यदि हम चारों मिलकर काम करें तो नया पुल तो क्या हम कुछ भी बना सकते हैं? तोता रस्सी लाने के लिए घर चला गया। खरगोश घास फूस लेने चला गया। चिंपाजी अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज करने चला गया। हाथी गट्ठर लाने के लिए चल दिया। उनकी पुल बनाने की योजना को झाड़ियों में छिपी एक लोमड़ी ने सुन लिया। वह इन चारों की मित्रता से चिढ़ती थी। वह उन चारों को अलग करने का उपाय सोचने लगी। लोमड़ी चिंपाजी के घर जा पहुँची। चिंपाजी कुल्हाड़ी की धार तेज कर रहा था। लोमड़ी उससे बोली, तुम तोता और खरगोश के लिए इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? तुम तो ज़्यादा बुद्धिमान और ताकतवर हो। चिंपांजी को लगा कि लोमड़ी ठीक ही कहती है। वह लोमड़ी की बातों में आ गया और उसने कुल्हाड़ी एक तरफ़ रख दी। इसके बाद लोमड़ी खरगोश के घर गई। वह घास फूस इकट्ठा करने के काम में लगा था। लोमड़ी ने उसे धमकी दी, मैं तुम्हें वह पुल नहीं बनाने दूँगी। अगर तुमने घर से बाहर कदम रखा तो मैं तुम्हें आज ही खा जाऊँगी। खरगोश उसकी धमकी से डर गया। जब तोता रस्सी लेकर नदी के किनारे पहुँचा तो हाथी पहले से ही अपनी सूंड में गट्ठर पकड़े वहाँ मौजूद था। उन्होंने चिंपाजी और खरगोश का काफ़ी देर तक इंतज़ार किया, पर वे दोनों नहीं आए।
तोते ने दुखी होकर हाथी से कहा, वे दोनों नहीं आएँगे। आओ, हम स्वयं ही पुल बनाते हैं। वे दोनों पुल बनाने के काम में जुट गए। थोड़ी ही देर में उनको पता चल गया कि चिंपाजी और खरगोश के बिना पुल नहीं बन सकता। हाथी और तोता खरगोश के घर चले गए। खरगोश ने उन्हें सारी बातें बताईं। हाथी ने कहा, जब पिछली बार लोमड़ी ने तुम्हारे घर को हड़पने की कोशिश की थी, तब हम चारों ने मिलकर उसे बाहर भगा दिया था। एक होकर हम ताकतवर हो जाते हैं और कुछ भी कर सकते हैं और किसी शत्रु से भी नहीं डरते, तोते ने कहा। खरगोश बोला, तुम ठीक कहते हो, हम मिलजुल कर पुल बना सकते हैं और धूर्त लोमड़ी को हरा भी सकते हैं। इसके बाद तीनों चिंपाजी से मिलने उसके घर गए। हाथी ने गट्ठर की कमज़ोर लकड़ी निकालकर उसके हाथ में पकड़ा दी, जिसे चिंपाजी ने आसानी से तोड़ दिया। लेकिन पूरे गट्ठर को वह अपना पूरा ज़ोर लगाकर भी नहीं तोड़ सका। तोता बोला, एकता में ही बल है, सच है ना? चिंपाजी ने सिर खुजलाते हुए कहा मुझे माफ़ करना दोस्त, मैं तो लोमड़ी की बातों में आ गया था। फिर चारों दोस्त पुल बनाने के काम में जुट गए। उन्होंने लोमड़ी को फंसाने के लिए नदी के किनारे एक गड्ढा खोदा। चिंपाजी अपनी कुल्हाड़ी से जंगल के पेड़ काट कर गिराने लगा और हाथी उनको सूंड से उठाकर नदी के किनारे पहुँचाने लगा। तोता गट्ठर के छिलके उतारने लग गया ताकि खरगोश उनकी रस्सी बना सके। धीरे धीरे पुल बनने लगा। तभी लोमड़ी दबे पाँव वहाँ आ पहुँची। इन चारों को मिलकर पुल बनाते देखकर आग बबूला हो उठी। वह रस्सी को काटने के लिए उछली और गड्ढे में जा गिरी। हाथी गड्ढे के पास आया और उसने लोमड़ी को अपनी सूंड में उठाकर नदी में फेंक दिया। वह नदी में डूबकर मर गई। चारों दोस्तों ने मिलकर नया पुल तैयार कर ही दिया। शाम हो चुकी थी। सूरज डूब रहा था। तोता हाथी के ऊपर बैठकर खरगोश, चिंपाजी तथा हाथी नए पुल को पार करने लगे और चारों अपनी पक्की मित्रता से बहुत खुश थे।
शिक्षा, एकता में ही बल है।